स्टार के जो हमने ये स्टार देखा था इनडायरेक्शन ऑपरेटर, इससे रिलेटेड अब एक एग्जांपल देखते हैं। तो यहाँ पे एग्जांपल यहाँ पे क्या है कि जैसे एक सेम जैसे पहले प्रीवियस था, बस डिफरेंट है वैल्यू। एक पीटीआर ले लिया और यहाँ पे पीटीआर में जो है ए का एड्रेस दे दिया, यानी कि इंटीजर ए, एक पीटीआर डिक्लेयर हो गया ए और पी और पीटीआर, और पीटीआर में एड्रेस ऑफ ए दे दिया, ए में हमने टेन असाइन कर दिया। अब यहाँ पे हमें देखने वाली बात ये है कि जैसे यहाँ पे मैंने क्या किया कि print F value of A, A value print कर दिया, टेन प्रिंट हो जाएगा। Value of P T R, P T R क्या कंटेंट क्या है, एक एड्रेस है, इसलिए मैंने you use किया। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता, लेकिन कन्वेंशन है कि जैसे हम जनरली you use करते हैं। यहाँ पे पीटीआर किया, फिर एड्रेस ऑफ पीटीआर, अब जो ये तो ये क्या वैल्यू दे देगा टू थाउजेंड, और टू थाउजेंड जनरली ये एड्रेस है उसका। फिर कहता है कि एड्रेस ऑफ पीटीआर, अब एड्रेस इसी का एड्रेस हमें देखना है, तो यहाँ पे एड्रेस पीटीआर, तो ये जो देगा थ्री थाउजेंड देगा। तो यानी कि अगर बात करें तो इसका जो आउटपुट थ्री थाउजेंड, इसका टू थाउजेंड, इसका टेन। देन अब साइज ऑफ ए, तो साइज, अच्छा इसके इसको थोड़ी देर में देखते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि जैसे प्रिंट एफ परसेंट डी, ए का वैल्यू हमें प्रिंट करना है, तो सिंपली कैसे प्रिंट कर सकते, ऐसे कर सकते हैं, तो ये हमारा आउटपुट टेन दे देगा। फिर इसको हम pointer के थ्रू भी कर सकते हैं, यानी कि pointer के आगे अगर हमने यहाँ पे पी टी आर अगर ये यूज़ कर लिया हमने, तो ये भी तो टेन देना है ना, क्योंकि पी टी आर है, और उसके आगे हमने इनडायरेक्शन ऑपरेटर यूज़ कर लिया तो ये भी हमारा आउटपुट टेन देना है। अब ये पी टी आर है क्या, address P T R address of A, तो पी टी आर को मैं एड्रेस ऑफ ए नहीं लिख सकता, ओके। तो पी टी आर के बदले में ये आ गया और फिर इसके आगे स्टार, तो इसका भी तो मतलब क्या हुआ, इसको देखो पढ़ोगे अगर आप तो देखो यहाँ value at, value at address of A, value at address of A, ये वैल्यू एट एड्रेस ही तो है ना, तो value at address of A, तो value at address of A, address of A के पास जो वैल्यू है वो टेन, तो ये भी हमारा टेन देगा। तो ये तीन तरीके से हम क्या है कि एक जो ए है इसका जो है हम प्रिंट कर सकते हैं। तो और ये जो डिफरेंट मेथड्स हैं इसको जानने का फ़ायदा हमें जब pointer जब एरे पढ़ेंगे तो हमें इंटरनली वो किस तरीके से वर्क करता है, डेटा को फेच करता है इंडेक्स के नंबर के थ्रू, तो वो चीज़ें क्लियर होंगी। तो इस तरीके से हम प्रिंट कर सकते हैं किसी में भी। अब यहाँ पे क्या है, एक और बात होता है कि यहाँ पे स्टार आखिर हम यूज़ करते हैं, ठीक है, तो जब यूज़ करते हैं तो डेटा कितना मतलब ये क्या होता है pointer pointer जैसे मैंने पहले ही बताया था शुरुआती फेज में ही कि जो होता है उसका फर्स्ट जो ये 2000 दिया हमने तो ये फोर बाइट का है, लेकिन उसका जो इनिशियल है बस उसी का एड्रेस है 2000 पीटीआर में स्टोर है, ये नहीं कि पूरा। तो यहाँ पे जब हम इनडायरेक्शन ऑपरेटर यूज़ करते हैं तो इसका पास एड्रेस क्या आया, पीटीआर। तो यहाँ पे ये देखो आप कि इंटीजर pointer है, यहाँ इंटीजर वेरिएबल है तो इंटीजर टाइप का हमने pointer लिया। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि मतलब आप कोई और ले लोगे तो एरर आएगा, लेकिन हाँ जैसे मैंने पहले बताया था कि अगर आपने यहाँ पे कैरेक्टर pointer ले लिया तो वो भी, क्योंकि उसे एक बस मेमोरी एड्रेस स्टोर करनी है तो वो भी स्टोर करेगा। लेकिन इशू तब होगा जब हम इनडायरेक्शन ऑपरेटर यूज़ करेंगे, जब हमें डेटा फेच करना होगा। तो जब डेटा हमें रिट्रीव करेंगे तो यहाँ पे जब डेटा रिट्रीव करना होता है ना, तो ये क्या करता है पीटीआर, ओके 2000 पे जाएगा, फिर देखेगा ये पीटीआर किस तरीके का pointer है। ओके अगर यहाँ पे मैं बोलूँ वन टू थ्री फोर, तो ये फोर और इसमें कहीं ना कहीं वैल्यू हमारा स्टोर है टेन। तो जब ये पता करेगा पीटीआर और पीटी इसको क्या कर रहा है, पीटीआर पॉइंट कर रहा है, तो इसको पता चलेगा अच्छा यहाँ से इसको बस इतना पता होता है स्टार्टिंग एड्रेस क्या है, स्टार्टिंग एड्रेस 2000 इसको पता चल गया। यहाँ पे ये 2000 है, 2001, 2002, 2003। तो यहाँ पे लेकिन कितना डेटा यहाँ से वो कितना डेटा लेके रिट्रीव करे, तो उसके लिए फिर ये जाके देखेगा जो pointer है किस टाइप का है, तो ओके इंटीजर टाइप का, ओके तो जब इंटीजर टाइप का पता चल गया तो फोर बाइट रीड किया, फिर उसको कन्वर्ट किया, हमारा आउटपुट दे देता है। तो उसी तरीके से अगर हमने यहाँ पे क्या कर दिया, कैरेक्टर pointer ले लिया और उसमें एक एड्रेस स्टोर कर दिया, नो इश्यू। तो लेकिन जब अब हम जब यहाँ पे क्या करेंगे, जब डेटा वहाँ से रिट्रीव करेंगे तो यहाँ पे जाएगा 2000, फिर पता चलेगा अच्छा कैरेक्टर है, तो बस इसी दो से डेटा वो रिट्रीव करेगा और आउटपुट देगा। तो यहाँ पे क्या होगा, आउटपुट इनकरेक्ट आएगा ना, लेकिन ये लॉजिकल एरर हुआ, यहाँ पे कोई भी सिंटैक्टिकल एरर नहीं आएगा। बस हमें ये समझना है कि किस तरीके से इंटरनली वर्क करता है। तो यहाँ पे ये हमें बस इस बात का ख्याल रखना है कि जिस तो तरीके का मतलब जिस pointer वेरिएबल का pointer है, हाँ, जिस वेरिएबल का pointer है तो वो उसी टाइप का होना चाहिए, उसका डेटा टाइप भी। जैसे इंटीजर है तो उसका जो pointer होगा इंटीजर होगा, कैरेक्टर pointer है तो उसका उसमें जो स्टोर करेंगे कैरेक्टर ही स्टोर करेंगे। तो बस ये बस बात का हमें ख्याल रखना है कि जो अगर इन मतलब जिस तरीके का डेटा टाइप होगा तो pointer भी हमारा उसी टाइप का लेना है। और बाकी यहाँ पे साइज ऑफ, साइज ऑफ ये क्या करता है, बस यहाँ पे ए, ए का pointer इसका साइज़ कितना फोर बता देगा, और ये फ्लोट है, ये प्रीवियस प्रोग्राम में भी मैंने बता दिया था, और यहाँ पे pointer है तो इसका भी साइज़ यहाँ पे फोर आ जाएगा। हाँ अगर यहाँ पे हमने फ्लोट ले लिया, ए अगर फ्लोट होता तो यहाँ पे एट फ्लोट या डबल, डबल ले लिया, अगर एट बाइट का होगा तो यहाँ पे एट आएगा, लेकिन यहाँ पे जो pointer है तो वो फोर ही आएगा, क्योंकि pointer सबका साइज़ सेम रहता है। तो ये आप प्रोग्राम लिख सकते हो।